तेस्टिंग तो होग एक दा मस्त अब यहां पर इसको तोड़ने की बारी है तो जैसे कि आप लोग को याद होगा कि मैंने हापे कुछ दिन पहले कुछ दिनी काफी डाइम पहले मैंने हापे यह वाला एक पेटी वनाई थी जिसके अंदर 10 इंच और 8 इंच वूफर लग रख है और यह जो 10 इंच का वूफर है यह भी हमने खुद रिपेयर किया था क्य अब यह जो आट इंच का वूफर है ना यह भी हमने खुद मैं इसको कबाड में से लेकिया था इसको भी मैंने खुद रिपेयर किया था इसका सही करते है का विडियो मैंने अपने में चैनल को पर आज से करीब दो साल पहले डाला ना जी हां रही मैंने फर्स्ट टाइम इ इससे पहले मैंने कोई भी वूफर स्पीकर का पड़ता नहीं डाला था जी हां यह फर्स्ट स्पीकर था जिसको मैंने खुद सही किया था ठीक है उससे पहले मैंने कोई स्पीकर सही नहीं गया था तो यह फर्स्ट था और यह भी लेटेस्ट है इससे इसके बीच मेंने बह तो बहुत अच्छा है बट इसका जो साउंड है ना यह मैंने फर्स्टाइम किया था तो फर्स्टाइम के इसाफ से मैंने बहुत सारी गल्टिय इसके अंदर करी दी और आज उन गल्टियों का जो ना प्रोग्लम ऐसा है कि है कि आप कम बेस रखोगे तो बढ़ी आएगा तो इसको निकाल लेता हूं बट उससे आपको यह पता चल जाए कि हां सच में यह खराब नहीं है इसका बेस ज्यादा करने फटने लगता है वह मेरे पास जो ना यहां पर फिलाल यह वाल अम्प्लिफायर है अब लेट है सबने कुछ दिन पहले के व्लोग के अंदर मैंने इस इसका आपको पता चल जाएगा कि बेस इसका अच्छा रहा है इसका अच्छा नहीं आ रहा तो बैस मैंने फटा वर्ट से श्याप कर दिया देखो यहां पर इसको चला रहो में बारा वल्ट के डैक्टर से इसको चलाने से पहले मैं आपको एक चीज़ बदाना चाहूंगा कि यह वहला एंप्रीफर मैंने खुद बना है है और ऐस 차 बना है कि इसके अंदर दो चैनल है तो एक चैनल के उपर सिर्फ बेस आते हैं दुसरे चैनल के पर सिरफ अब आ जाते तो मैंने अभी चो 10 गूफर है यह ऐसी चैनल के लगा रख है उस चैनल के उपर इसके अपर ब्रॉलम होती जब हम कुछ भी काम को फस्टेंग सब्सक्ड नहीं करते हैं तो भी मैं आपको इस बने वाला इसके अंदर क्या डिफरंस है अब फ्रिटेस तोड़ी सी बढ़ाता हूँ देनों ऍंद तहरी हों और यह मेने आट पता है थोड़ी से बढ़ाता हूँ मो स्टहों आपने अदम पर दिख्वार्ड हो फिर आपको बता चलेगा कि या डिफरेंस है कि मैंने यहां पर दस इंच के बजाए और निज बूफर कर दिये और चलो अब प्ले करता हूं वही फ्रिक्वेंसी को आर्ट हर्ट की इसके बाद आपको बढ़ा के दिखा दूँगा वोल्यम फ्ले अमसे बढ़ाता हूं देखो यहां पर किस तरीके को सांड आ रहे हैं अभ है यह देखो आप यहां पर यह फ्रिक्वेंसी बढ़ाता हूं कि आप अ पर वां कि यह बादा दिया अपरना और से बारी यह को खोलनेगी तो यह बढ़ा मारद्रिल मशिन मेंकिन इस से हमारा जो वूफर है वह बाहर आ जाएगा तो इसके अंदर मैंने चार स्कूरू लगाए थे एक दो तीम चार्ट ठीक है तो फटावट से इसको खोलते हो यह तो सही एकदम मस्त है इसको खोलते बार लोग टाइम लप्स एंजेवे करो मैंने यहां पर इसके अंदर से समान निकाल दी है समान का मदब वूफर निकाल दी देखो यहां पर काफी मस्त है वैसे तो बटब इसका कोईल का सेटिंग थोड़ा खराब है वह हम किस तरीके से अच्छे से सही करेंगे वह आपको बता चल जाएगा ठीक है और पहले इसको बात करता हूं कि मारे साथ बहुत भारी आई यह तो इसको इसके उपर रग लेता हूं और मैं सोच रहो हूं इसके अंदर जो पड़ता है वह भी पेपर कौन वाला डालू ठीक है पेपर कौन वाला डालो और क्यूंकि रवड़ वाला दो अगर आपकी कोईल बढ़ी है ज्यादा बड़ी साइच की है ठीक है तू लेयर है तो बहुत अच्छा आपको साउंड देगा अगर आप रबड़ वाला यूज करते हो ठीक है तो चलो यहाँ पेपर को नमस्के डालेंगे बड़ फिर भी मैं धाया रखूँगा मतब कोशिश करूँगा कि फटे ना हमार है किसी और काम में आजाये तो फटाफटस इसको निगाले की कोशिश करते आपके सामने निकालने मां फटाब से ट्रेइपड भी लागा तो मैश्माल शारव होगा कांड तो चलो भाई साब यहां पे कट लगाऊ था जैसे मैं इसको खीचने की कोशिश की यह फट गया चलो हमें तो नया ही लगाने तो इसकी बजाए दूसरा ताइच वहता लगाएंगे देखा फट गया भाई साब बहुत तगड़ी ग्लू से चिपका रहा है तो देखा को ग्लू से पता चले है कितनी तगड़ी ग्लू लगाई थी यहां पे इसको भी नटा देता हूं देखो वाई साब यह आज के बाहर यह रिकोईल एंड इसको बाहर निकालता हूं और यह रहा हमारा स्पाइडर देख सकते हो काफी हालत खराब रखी है और इसको भी निकाल देता हूं इसको देखो यहां पे यह हमारा रबड़ वाला कौन यह सब फट बट गया और बंता था इसका फटना क्यों बहुत तगड़ी थी और यह हमने कीच-कीच के निकाले तो भाई सब चूट नहीं था अगर कुछ चूट नहीं था तो और आमस ठूट जाता आप क्या कर सकते है किस तरीके से लगाने से आपका साउंड अच्छा एगा या जो भी है बेस ज्यादा आने पर आपका साउंड वेकाल नहीं है तो किस तरीके से और मैं आपको एक चीज़ और बता दो कि मेरे बताने से जब तक आप उसका प्रेक्टिकली घर पे कुछ वूफरों के उपर कु आपको बहुत अच्छी से बता चल जाएगा कि हां किस तरीके से का मामला है ठीक है तो चलो मैं आपको फिर भी थोड़ा बहुत बदा देता हूं जब हम इसको ज्यादा नीचे तक करके फिट करते हैं इसको पर स्पाइटर बगारा ये पढ़दा बदा डालते हैं तो इसस ज्यादा उपर कर देते हो तो अब हैस आपका आवाज खराब आएगा तो वह आपका साउंड बहुत अच्छा देगा क्योंकि ज्यादा नीचे टकर आएगा भी नहीं ज्यादा ऊपर भी नहीं आएगा तो जब वाइशन होगी अलग अलग फ्रिक्वेंस याईगी तो फि आपको बहुत अच्छतरी के से पता चल जाए एक भी खराब होंगे तो कोई दिक्कर ने कुछ समझ में जो आएगा ठीक है तो मैं आपको भी व्लॉक के अंदर दिखाता रहा तो एक्सपरिमेंट करेंगे ये वह करके जिससे आपको भी थोड़ा बस सेखने हो जाता है तो आगर उसको कि झाहाए तो फिर आपको चीसे बता नीबाँ है कि क् 걸 fit करनी में नहीं है कि पददा लगाना है तो वो चीजी आपको नेट्स लॉक के अंदर दिखाँगा, तो मिल्दा के दिने वर आपके इंदर, हैक्सर वो चिंग, बाय बाय